नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग दोस्तों आप लोग लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है जहें मेंस का एकजाम देने वाले बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है आपका रिजल्ट कब आएगा तारीक आ गई है मैं इस वीडियो के अंदर सारी जानकारी आप को देने वाला हूं और दोस्तों इस बार कटाफ कितनी रहेगी यह भी मैं बताऊंगा क्या कोई बदलाव किया गया है सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो का अंदर मिलने वाली है बस आप लोग पेसंस रखेगा और दोस्तों अगर आप लोग चैनल पने हैं तो चैन देखिए अमर उजाला का ओप्सियल वेपसाइड है और यहां पर देखिए न्यूज पब्लिस किया गया है जी मैन परणामों का है इंतिजार तो पहले जान ले यह बात नहीं तो पस्ताएंगे जिया दोस्तों कुछ ऐसे इंपॉर्टेंच जानकारी है जो आपको जानना बह अगले सब्ता जारी होने के उम्मीद राश्ट्रिय परिच्छण एजंसी एंटिये परिच्छक प्रणाम 30 अपरेल को गोजित कर सकता है तो दोस्तों देख सकते हैं आप 30 अपरेल तक आपका रिजल्ट आ जाएगा अब बात आती है कटाफ कितनी रहेगी इस बार तो मैं आपको बता देता हूं जो बड़े बड़े एक्सपर्ट अपनी तरफ से विचार दे रहें एक्सपेक्टेड कटाफ बता रहे हैं इनी के बीच आपका कटाफ रहेगा तो चलते हैं आपको दिखा देते हैं वो कितनी है कटाफ तो दोस्तों यह रही कटाफ आप देख सकते में 2019 expected cut-off कई expert जो हैं और coaching institute वाले हैं आप जानते भी हैं फिट जी वगरा जो famous हैं वो cut-off यह आप लोगों के लिए दिये हैं कि इनके बीच आपका cut-off हो सकता है Indian Express में यह publish किया गया है कि जर्नल कटेगरी का 85 और 90 के बीच जाएगा OBC का 45-70, SC का 40-70 के बीच और ST का 40-70 के बीच रहेगा और आप देख सकते हैं सर्वग्यान, जागरन जोस, इंट्रेंस जोन, अगला सेम, फिट जी, कैरियर लॉंचर, टाइम्सनाव और हिंदुस्तोन टाइम्स सम्में दिया गया है और ये फिट जी वाले जो हैं 100 और 110 के बीच बता रहे हैं जर्नल की तो दोस्तों मान की चलिए SC के ऊपर दोस्तों मान की चलिए कि जर्नल की कटाफ 80 के ऊपर जाएगी ये ऐसा अनमान लगाया जा रहा है और अभी औपसियल कटाफ नहीं जारी किया गया है वो भी जल्द जारी कर दिया जाएगा अब तक इसकी जानकारी पहुंच जाएगी तो दोस्तों आज के लिए ही तक आगे फिर मिलते हैं नए जानकारी साथ जय हिंद जय भारत